Hello everyone, good morning. मैं शरद यादव आप सभी का स्वागत करता हूं एक बार फिर से आपके अपने यूट्यूब चैनल Glance Academy पर। और दोस्तों, इस क्लास में हम लोग कवर कर रहे थे vision IAS की मंथली मैगजीन, जिसके अंतर्गत हम लोग सितंबर माह 2023 की कवर कर रहे हैं, क्योंकि ये आपके यूपीएससी 2024 का जो एग्जाम होने वाला है प्रीलिम्स का 26 मई को, जिसकी डेट आयोजित हो चुकी है, तो उस समय जो है कि एग्जाम होगा, जिसके लिए आपके लिए बहुत ही बेनिफिशियल ये सीरीज रहेगी Current Affairs की, क्योंकि आपको भी पता है कि vision IAS monthly magazine काफ़ी अच्छा कंटेंट देता है, जिसमें इस प्लेटफॉर्म पर यानी Glance Academy पर आप मई से लेकर सितंबर तक की लगातार यानी मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, इन सभी Current Affairs को आप हिंदी मीडियम में बेहतर तरीके से आप पढ़ सकते हैं, जितना बेहतर तरीके से आप पढ़ना चाहेंगे। ठीक है दोस्तों, और साथ ही साथ जब हम लोग वार्षिकी जो आएगी इसकी PT 365 current affairs फरवरी में, तो उस सीरीज को भी हम लोग कंटिन्यूअस करेंगे, लेकिन उसका बेनिफिट तभी होगा जब आप मंथली मैगजीन को कवर कर रहे होंगे। और इसकी पीडीएफ के लिए आप लोग टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लेना, उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लगा दिया है, वहां पर ये सारी पीडीएफ्स मिलती रहती है। और उसके बाद जब ये टॉपिक कवर हो जाते हैं तो एक अंडरलाइन वाली मैगजीन जो मैं हाईलाइट पॉइंट करता हूँ वो भी आपको वहां पे मिल जाएगी। तो अभी तक हमने लगभग सारे टॉपिक कवर कर लिए हैं, जिसमें चाहे तो आपके पॉलिटी की बात कर लें या फिर आप international relation, economics, environment, security, social issue, science tech, लगभग सभी टॉपिक हमने कवर। और आज की क्लास में जो हम लोग कवर करेंगे वो करेंगे आर्ट एंड कल्चर का टॉपिक, जो कि कला और संस्कृति से संबंधित जो भी Current Affairs के टॉपिक होंगे। हालांकि मैं जो आज टॉपिक आपको डिस्कस करूंगा तो मैं कह सकता हूं कि लगभग 90% चांस रहेंगे कि वहां से एक प्रश्न जरूर आ जाएगा। तो इस बार का आर्ट एंड कल्चर सेगमेंट काफी इंपॉर्टेंट है। जैसे आपको बताऊं, अभी मैं टॉपिक पर लेकर चलता हूं। तो पहली तो आप ये देख सकते हैं इस टॉपिक में कि एक नटराज की प्रतिमा के बारे में आज हम एक पहला टॉपिक पढ़ेंगे Current Affairs का, जो भारत मंडपम यानी कि जो जी ट्वेंटी में जो दिल्ली में लगा था भारत मंडपम जो बिल्डिंग बनाई गई है, उसके बाहर नटराज की प्रतिमा का अनावरण किया गया है। तो जी ट्वेंटी जो कि पूरे दुनिया में चर्चा में रहा, भारत के द्वारा आयोजित किया गया इस बार अध्यक्षता में, तो वो जो है कि इंपॉर्टेंट टॉपिक हो सकता है, वहां से प्रश्न बनेगा। दूसरा, कोणार्क का जो सूर्य मंदिर है इसको, और साथ ही साथ अगर आप देखेंगे कि होयसल मंदिर समूह, ये दोनों ही इस बार यूनेस्को की धरोहर में घोषित कर दिए गए हैं, 41 और 42 नंबर। तो यहां से भी आपके लिए प्रश्न बन सकता है और शांति निकेतन से भी। तो मैं कह सकता हूं कि दो प्रश्न तो जरूर यहां से बन सकते हैं। तो इसलिए आज की क्लास को बिल्कुल मिस मत करना, लास्ट तक पूरी क्लास को देखिएगा, लास्ट तक पूरा पढ़िएगा। और कोई भी अगर डाउट हो तो आप Telegram Discussion Group ज्वाइन कर लीजिए, उसका भी लिंक मैंने लगा दिया नीचे वीडियो के नीचे, ताकि आप वहां से डिस्कस कर सकते हैं, मुझसे पूछ सकते हैं कोई अगर क्वेरीज है या कोई डाउट है, या फिर आप कमेंट सेक्शन में भी कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज के टॉपिक को। तो ये है आज हमारा पहला टॉपिक आर्ट एंड कल्चर में नटराजन स्टेचू यानी नटराज की प्रतिमा। तो क्या है भाई नटराज की प्रतिमा, क्यों ये चर्चा में? हालांकि हम सभी जानते हैं कि जो नटराज की प्रतिमा है वो भगवान शिव को समर्पित है, यानी उन्हीं का एक रूप होता है जो तांडव रूप होता है नृत्य का, उसके रूप में जाना जाता है। लेकिन ये Current Affairs में क्यों आया चर्चा में? क्योंकि दिल्ली में जो आयोजित हो रहा था जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन, जो कि आपने देखा होगा 9 से 11 September के बीच होना था और आयोजित भी हुआ। उस समय भारत मंडपम नाम से एक बिल्डिंग बनाई गई थी जी ट्वेंटी के लिए, या यूं कहें कि भारत मंडपम में जो पूरा दृश्य है वो पूरी भारत की सांस्कृतिक विविधता को दिखाता है। तो दिल्ली में इस परिसर में दुनिया की सबसे ऊंची नटराज की प्रतिमा स्थापित की गई है। दुनिया की सबसे ऊंची नटराज की प्रतिमा स्थापित की गई है। तो ये प्रश्न बन सकता है क्योंकि यहाँ पे जितने भी जी ट्वेंटी देशों के जो राष्ट्र प्रमुख थे, जब वो दिल्ली में आए थे शिखर सम्मेलन के लिए, तो उन्होंने कई तो उनमें गए थे वहां पे दर्शन करने, देखने भारत मंडपम, नटराज मूर्ति। तो हो सकता है यूपीएससी की नजर में हो तो ये प्रश्न बन सकता है। बात करेंगे इस प्रतिमा के बारे में कुछ फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन जो यूपीएससी स्टेटमेंट के रूप में रखेगी। पहला कि 27 फीट ये ऊंची है, और दूसरा तमिलनाडु के तंजावुर जिले में रहने वाले एक मूर्तिकार हैं राधा कृष्णन सतपति ने बनाया है। कई बार होगा आपके दिमाग में कि अभी जो साधु बेट द्वीप पे जो सरदार पटेल की मूर्ति है, या फिर जो एक जिनको हम कहते हैं राम वी सुतार साहब ने बनाई है, तो बहुत चर्चा में रहे हैं ये मूर्तिकार, तो उनका नाम भी जरूर दे देगा। लेकिन यहाँ पे आपको याद रखना है कि राधा कृष्णन सतपति जी ने बनाया, जो तमिलनाडु के रहने वाले हैं। वहीं यह जो मूर्ति है वो अष्ट धातु से निर्मित है, जिसको लोम जो लुप्त मोम प्रक्रिया होती है ना विधि, लास्ट लॉस्ट वैक्स प्रोसेस, इसके द्वारा प्रयोग किया गया है। और इसको ऑक्टो एलॉय भी कहते हैं, जिसमें सोना, चांदी, तांबा, सीसा, जस्ता, टिन, लोहा और पारा का मिश्रण किया गया। अभी इस जो लॉस्ट वैक्स प्रोसेस है, लुप्त मोम प्रक्रिया, इसके बारे में भी हम लोग अभी चर्चा करेंगे। तो आपने देखा कि भारत मंडपम क्या है, नटराज की प्रतिमा क्या है, क्यों ये चर्चा में, ये चीजें आपको समझ में आ गई होंगी। अब जरा उस नटराज की मूर्ति के बारे में बात करेंगे जो आपको यहाँ पे दिख रही है, जो भारत मंडपम के बाहर लगाई गई है। तो मैं यहाँ पर आपको वो इमेजेस दिखा देता हूँ ताकि आप रियलाइज कर पाएं कि हम कहाँ की बात कर रहे हैं। आप यहाँ पर एक इमेज देख पा रहे होंगे और ये जो आपको रेड कलर की जो बिल्डिंग दिख रही है, ये वाली जो ये रेड कलर की बिल्डिंग दिख रही है, यही बिल्डिंग क्या कहलाती है, किस नाम से ये रखी गई है, तो ये भारत मंडपम के नाम से है। और इसी बिल्डिंग के फ्रंट में ये देखिए भगवान नटराज जी की मूर्ति लगाई गई है। तो यही बस चर्चा में आ गया क्योंकि इस भारत मंडपम के बाहर इसको लगाया गया है और इसके बारे में ही चर्चा की जा रही है, तो हम यहाँ पर बात कर रहे हैं इस टॉपिक की, ठीक है। तो अब आपको आइडिया लग गया कि हम किसकी बात कर रहे हैं। तो पहली चीज इसमें क्या किया गया है, इसमें एक तो इनके दाहिने हाथ पर, दाहिने हाथ पर डमरू दिया गया है। डमरू जो है कि ध्वनि की, ध्वनि का सृजन मा-, माना जाता है कि जो ध्वनि का सृजन हुआ है दुनिया में पहली बार वो डमरू से हुआ है। वहीं इनके बाएं हाथ में एक शाश्वत अग्नि है जिसको माना गया है कि सृष्टि के विनाश का प्रतीक है, यानी जो सृष्टि है उसका हम विनाश भी कर सकते हैं, ये भगवान नटराज के द्वारा। और निचला जो दाहिना हाथ है ये वाला, तो ये आप देखोगे कि अभ्यस्त मुद्रा है, अभ्यस्त मुद्रा जो कि भय को दूर करने और सुरक्षित अस्तित्व का आश्वासन देती है। वहीं प्रतिमा में एक बौने जैसे आकृति को शिव के दाहिने पैर के नीचे दबाया गया है, कुछ ये वाली, ये वाली आप देख रहे होंगे, जिसको एक तरीके से आप कह सकते हो कि अज्ञानता व भ्रम का प्रतीक है, एक दैत्य है राक्षस, जिसका नाम है अपस्मार। तो ध्यान रखना इस राक्षस का नाम क्या रखा गया, अपस्मार। और उसमें एक मुद्रा है तिरोभाव की, जो कि भक्त के मन से माया भ्रम का पर्दा हटाने का द्योतक माना जाता है इस मुद्रा को। और वृत्ताकार ज्वाला, ये जो दिख रहा है आपको, ये बड़ा सा जो वृत्ताकार ज्वाला होती है, इसकी माला नित्यपूर्ण संपूर्ण आकृति को घेरे हुए है कि पूरी की पूरी आकृति इसके अंतर्गत है, जिसमें भगवान शिव नटराज के रूप में नृत्य कर रहे हैं। तो जितने भी जो नृत्य करने वाले लोग होते हैं, सांस्कृतिक कल्चरल नृत्य करने वाले, वो नटराज को ही अपना आदर्श मानते हैं, नटराज को ही अपना आइडियल मानते हैं। तो आपने समझा कि दिल्ली में जो भारत मंडपम है उसके बाहर जो ये नटराज की मूर्ति है, तो ये क्यों चर्चा में थी और क्यों इसके कारण थे और इसमें क्या-क्या विशेषताएं थीं। लेकिन अब हम जरा नटराज की प्रतिमा के बारे में और बात करेंगे। तो जैसे कि आप देखोगे इस प्रतिमा के बारे में कि ये नृत्य का देवता माना गया, नटराज को नृत्य का देवता माना गया है और इनका जो स्वरूप है वो सृष्टि के चक्रीय रूप से सृजन और विनाश को प्रदर्शित करता है कि एक तरफ से जो सृष्टि का चक्र मतलब कि सृजन होता है और धीरे-धीरे सृष्टि का विनाश भी होता रहता है। तो एक चक्र के फॉर्म में जो है कि दिखाया जा रहा है चक्रीय रूप में। अगर हम इसके ऐतिहासिक परिप्रेक्ष्य को देखें तो चोल शासकों द्वारा नटराज भगवान शिव को अपनाकर कुल का देवता मानते थे, यानी कि भगवान शिव नटराज के रूप में चोल शासकों ने इन्हें अपना कुल का देवता माना। और यह नृत्य पंचकृत्य यानी कि शिव की पांच क्रियाओं को दिखाता है। एक तो सृजन करना, संरक्षण करना, विनाश करना, तिरोभाव और अनुग्रह। इस पूरी की पूरी नृत्य प्रक्रिया में पांच प्रकार की जो है कि क्रियाएं शामिल हैं। अब जरा हम बात करें कि नटराज मूर्ति कला का विकास कैसे हुआ, तो नटराज मूर्ति कला का जो विकास है वो कांस्य प्रतिमाएं अगर आप देखोगे तो सातवीं शताब्दी ईस्वी और नवीं शताब्दी ईस्वी के मध्य पल्लव काल में निर्मित हुई। यानी पहली बार हुआ कि पल्लव काल में नटराज की या शिव की जो कांस्य प्रतिमाएं हमारे सामने आई। और हालांकि विश्व प्रसिद्ध जो वर्तमान स्वरूप है, आज जो देखते हैं हम नटराज की मूर्ति के रूप में, वो चोल शासकों के संरक्षण में विकसित हुई। क्योंकि पल्लव के बाद जब चोल का शासन आता है तो चोलों के समय ये और भी ज्यादा निखर कर आई ये पद्धति या ये मूर्ति और भी निखर कर या अपने वर्तमान स्वरूप में आई। और अगर हम इसके प्रतिष्ठित संरक्षक की बात करें तो विधवा एक चोल रानी थी और सेम्बियान महादेवी, ये दोनों ही नटराज मूर्ति कला की संरक्षका के रूप में थी। अब नटराज से संबंधित कुछ मंदिर है जहाँ पे नटराज जी को प्रमुख देवता के रूप में रखा गया है, जैसे तमिलनाडु के चिदम्बरम शहर में तिल्लै नटराज मंदिर है। तमिलनाडु में एक तिल्लै नटराज मंदिर है, तो इसका मैचिंग करने के लिए यूपीएससी दे सकता है कि तिल्लै नटराज मंदिर किस राज्य में है, तो तमिलनाडु में। और इसका निर्माण किसने कराया था, तो चोल शासक परांतक प्रथम ने कराया था। किसने? चोल शासक परांतक प्रथम ने।
और यह मंदिर जिस जगह पर अवस्थित है ना तमिलनाडु में, विश्व की चुंबकीय भूमध्य रेखा का जो है कि केंद्र बिंदु भी यहीं पर है। जो आप जीरो डिग्री की जो देखते हैं भूमध्य रेखा, इसका जो केंद्र बिंदु है ना, सेंटर पॉइंट, वो आपके इसी पॉइंट पर ही है। यानी यह माना जा सकता है कि भगवान नटराज ही तो दुनिया के जो है कि सृजन करता और विनाश करता है। तो जहां भगवान नटराज या वहां जहां पे भगवान शिव बैठेंगे, जहां निवास करेंगे, वहीं तो दुनिया का केंद्र होना चाहिए। और भूमध्य रेखा आप देखोगे तो पूरी पृथ्वी को दो बराबर हिस्सों में बांटती है, यानी जितना ऊपर का हिस्सा है उतना ही नीचे का हिस्सा है, और उसके बाद भी इसमें केंद्र पे बिल्कुल बैठे हुए हैं। तो ये बहुत ही साइंटिफिक अप्रोच से देखा जा सकता है। वहीं दक्षिण भारत में कई शिव मंदिरों में अलग से एक नटन सभा होती है, जहां पे नटराज की प्रतिमा को स्थापित किया जाता है। नटन सभा का मतलब जहां नटराज की प्रतिमा को स्थापित किया जाता है। और अब जरा हम देखते हैं इसमें कि चोलकालीन कला और स्थापत्य कला, यानी कि चोलों के समय में जो कला थी उसमें हम शिल्प कला और जो अन्य कलाओं के रूप हैं उनको भी यहाँ स्टडी करते हैं। जैसे शिल्प कला की बात करें तो धातु निर्मित मूर्ति कला के नाम से प्रसिद्ध है और कांस्य मूर्तियों का निर्माण यहाँ पर लुप्त मोम प्रक्रिया विधि द्वारा किया गया। यानी चोल काल में जो हमारी कांस्य की मूर्तियां बनती थी यहाँ पर, ये सामान्यतः लॉस्ट वैक्स प्रोसेस यानी कि लुप्त मोम प्रक्रिया विधि के द्वारा बनाई जाती थी। और यह धातु ढलाई की एक विधि है। कैसे होता था कि इसमें पिघली हुई धातु, अब जैसे मान लो हमें कांस्य की बनानी है, तांबे की बनानी है, मतलब तांबा और टिन जिसमें मिला होता था, इसकी अगर हमें मूर्ति बनानी है तो पहले इस धातु को हम पिघलाते थे और मोम प्रतिरूप यानी कि जो स्ट्रक्चर बना रखा है हमने मिट्टी के सांचे में, उसमें जो है कि इसको डाल दिया जाता था। अब बाद में इस पूरे स्ट्रक्चर को खोल दिया जाता था, जिससे अंदर जो सांचा है उस तरीके की मूर्ति बनके सामने आती थी। तो ये हमारी शिल्पकला की पद्धति थी चोल काल में। वहीं चित्रकला की देखोगे तो चोलकालीन चित्रकला को भी व्यापक रूप से यथार्थवाद के साथ चित्रित किया गया है। यथार्थवाद का मतलब होता है वास्तविक चित्रण, जैसा है वैसा ही चित्रण करिए, कोई उसमें जो है कि आदर्शात्मक बात या यूं कहें कि व्यवहारिक बात की जगह आदर्शात्मक बात पे फोकस किया गया, तो ऐसा नहीं है, ये यथार्थवाद से मिलते जुलते हैं। जैसे चोल काल में दो प्रमुख मंदिर हैं, एक तो राज राजेश्वर मंदिर और दूसरा आपका आता है गंगई कोंड चोलपुरम मंदिर। आपको बताना है कमेंट सेक्शन में कि इन दोनों मंदिरों का निर्माण किस शासक के द्वारा कराया गया है। अलग-अलग शासक होंगे तो अलग-अलग नाम बताना, एक ही शासक होगा तो एक ही नाम बताना है, कमेंट सेक्शन में आपको बताना है। वहीं चोल काल में संगीत और नृत्य कला को देखेंगे तो कुडामुला, वीणा, बांसुरी जैसे वाद्य यंत्रों का इस्तेमाल किया जाता था नृत्य के लिए, संगीत के लिए। और भरतनाट्यम का शास्त्रीय रूप जो आज हम देखते हैं वो चोल काल के संरक्षण में ही विकसित हुआ। अब आज हम लोग जो भरतनाट्यम देखते हैं ना, दक्षिण भारत का प्रमुख नृत्य है, तो इसका जो शास्त्रीय रूप है, कल्चरल रूप है, वो आज हम चोल वंश के संरक्षण में ही देख पाते हैं।
वहीं मंदिर की बात करेंगे तो जब आरंभिक मंदिर बन रहे थे तो वो तो पल्लव स्थापत्य कला से प्रभावित थे, लेकिन जब पल्लवों का समय धीरे-धीरे खत्म हुआ और चोलों का समय शुरू हुआ तो बाद में ये चालुक्य स्थापत्य कला का इसमें प्रभाव दिखने लगा। और जो इनकी स्थापत्य शैली थी वो द्रविड़ शैली थी, क्योंकि दक्षिण भारत के सामान्यतः दक्षिण भारत के जितने भी ये मंदिर बने हैं इनमें मुख्य रूप से आपको द्रविड़ शैली की विशेषता देखने को मिलेगी। अब द्रविड़ शैली की विशेषता क्या थी? जैसे ऊंची चार दीवारी होना, गर्भगृह और अंतराल का होना, ऊंचे ऊंचे विमान होना जो कि गर्भगृह के ऊपर रहते थे, गोपुरम यानी कि जो बड़ा सा प्रवेश द्वार हुआ करता था, नीस और ग्रेनाइट का इसमें इस्तेमाल होता था। जैसे आप देखोगे आरंभिक चोलकालीन मंदिर, विजयालय मंदिर, कौन सा मंदिर है? विजयालय। आपको बताते चलें कि जो चोल संस्थापक थे उनका नाम भी विजयालय ही था। फिर बाद में चोलकालीन मंदिर और बनते हैं, जैसे तंजावुर का बृहदेश्वर मंदिर, गंगई कोंड चोलपुरम का बृहदेश्वर मंदिर। तो देखिए दोनों ही मंदिर बृहदेश्वर के नाम से ही हैं, लेकिन एक तंजावुर जगह के हैं और एक गंगई कोंड चोलपुरम के हैं। तो ये तो आपका जो है कि एक टॉपिक कवर हो गया जो मैंने आपको बताया कि क्यों चर्चा में था। और दूसरा मैं बताऊं कोणार्क सूर्य मंदिर ये क्यों चर्चा में है, क्योंकि आपको पहले मैं एक इमेज दिखा देता हूं। आप इस इमेज को देख पा रहे होंगे, तो आप इस इमेज में यहाँ पे देखिए पीछे पीछे जहाँ पे वैश्विक नेता खड़े हैं जिसमें हमारे मोदी जी भी हैं, तो पीछे साइड में आप देखेंगे कि एक कोणार्क का सूर्य मंदिर से एक चक्र यानी कि पहिया, कोणार्क मंदिर का जो पहिया है उसकी चित्र दिख रहा है। और यहीं पर आप देखेंगे वसुधैव कुटुंबकम की थीम भी लिखी गई है और इधर भारत 2023 जी ट्वेंटी लिखा है। यहाँ पे वैश्विक नेताओं के साथ मोदी जी ने सभी नेताओं की आगवानी की, मतलब जो भी नेता आ रहे थे जी ट्वेंटी के, मोदी जी यहीं खड़े होकर उनका स्वागत कर रहे थे जी ट्वेंटी में एंट्री करने के लिए। जैसे आप देखोगे जो बाइडेन साहब हैं, फिर यहाँ पे जो है कि एक और नेता है वैश्विक स्तर पे। तो इस तरीके से ये आपके चर्चा का विषय हो जाता है कि आखिर जी ट्वेंटी समिट में जिस बैकग्राउंड पे रहकर मोदी जी ने सबका स्वागत किया, उस बैकग्राउंड पे जो कोणार्क का पहिया दिखता है उसकी विशेषताएं या उससे संबंधित कोई ना कोई प्रश्न जरूर आ जाएगा। तो चलिए अब इस पे भी चर्चा करते हैं। तो अब आपने देख लिया कि आखिर यह हम पॉइंट अगर पढ़ रहे हैं, ये टॉपिक पढ़ रहे हैं तो क्यों पढ़ रहे हैं। तो देखते हैं, जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन विश्व के नेताओं के सामने प्रसिद्ध कोणार्क सूर्य मंदिर के पहिए पर उत्कीर्ण चित्र का प्रदर्शन किया, क्योंकि इसको फिर लोगों ने देखा भी वहां पे कि कोणार्क का जो सूर्य मंदिर है उसमें जो उत्कीर्ण पहिए हैं वो क्या है, उसकी विशेषता, ये सभी चीजें। अगर हम बात करें तो ये कोणार्क का जो सूर्य मंदिर है उसको ऑलरेडी यूनेस्को विश्व विरासत स्थल घोषित किया गया है और इसका अन्य नाम है ब्लैक पैगोडा। क्या नाम है? ब्लैक पैगोडा के नाम से भी इसको हम लोग जानते हैं। तो कभी-कभी प्रश्न आ जाता है कि जो भाई सूर्य मंदिर है उसका अन्य नाम क्या है? ब्लैक पैगोडा है। अब अगर हम बात करें पूरे भारत में सूर्य मंदिर और भी जगह-जगह बने, जैसे मार्तंड सूर्य मंदिर आपके जम्मू कश्मीर में है, कटारमल सूर्य मंदिर आपके उत्तराखंड में है। ब्रह्मदेव सूर्य मंदिर आपका जो है कि मध्य प्रदेश, मोढेरा का सूर्य मंदिर गुजरात, ये अक्सर पूछा जाता है आपसे, एक ये, एक ये मार्तंड वाला। और फिर सूर्य पहर मंदिर असम में है, दक्षिणी सूर्य मंदिर बिहार में, अरसावल्ली सूर्य नारायण मंदिर आंध्र प्रदेश और सूर्य नारायण कोविल मंदिर तमिलनाडु। तो इस तरीके से आप देखोगे कि भारत में और भी जगह अलग-अलग सूर्य मंदिर हमें देखने को मिलते हैं। तो इस समय जो हम स्टडी कर रहे हैं ये कर रहे हैं अपने कोणार्क सूर्य मंदिर की स्टडी कर रहे हैं। अब यहाँ पे हम बात करेंगे कि इसके पहिए का जो निर्माण था, पूरे मंदिर का नहीं मैं कह रहा हूँ, इस पहिए का जो चर्चा में है, इस पहिए का निर्माण तेरहवीं शताब्दी के पूर्वी गंगवंशी शासक नरसिंह देव प्रथम ने कराया था। किसने कराया दोस्तों? नरसिंह देव प्रथम। तो ध्यान देना कि कोणार्क सूर्य मंदिर के पहिए का निर्माण इसने कराया और यह मुख्यतः भगवान सूर्य को समर्पित है, इसीलिए इसको सूर्य मंदिर का नाम भी दिया गया है। हालांकि इस मंदिर के निर्माण में आप देखोगे कि क्लोराइट, लेटेराइट और खोंडालाइट चट्टानों का प्रयोग किया गया है। कोणार्क सूर्य मंदिर के बारे में ही नोबेल पुरस्कार विजेता रविन्द्रनाथ टैगोर जी ने एक बहुत अच्छी लाइन कही थी। वो लाइन ये थी दोस्तों कि इन्होंने कहा कि यह एक ऐसी जगह है जहां पे पत्थरों की भाषा मनुष्य की भाषा से भी श्रेष्ठ है। यानी कि पत्थर में जो चित्रात्मक प्रकृति दिख रही है, जो पत्थर की डिजाइनिंग है, उसके माध्यम से हमारी जो विविधता और संस्कृति को परिलक्षित किया जा रहा है, वो इतनी सुंदर और इतनी आकर्षक है कि मनुष्य की भाषा भी उतनी बेहतर नहीं है, यानी उससे श्रेष्ठ ही इन्होंने बताया। तो ये तुलना कर दी गई यहाँ पे। अब जरा मंदिर की रचना की बात करें तो ये आप पूरा देख रहे हो कि ये आपको जो स्ट्रक्चर दिख रहा है ये पूरा का पूरा कोणार्क का सूर्य मंदिर है। अच्छा, कोणार्क का सूर्य मंदिर दोस्तों है कहाँ पे, ये बता दूं मैं आपको, तो ये उड़ीसा में आता है। कहाँ पे? उड़ीसा में। इसमें देखिएगा इस मंदिर में चार प्रमुख जो है कि आपको भाग दिखेंगे। जैसे एक दिखेगा प्रवेश द्वार, ठीक है, एक प्रवेश द्वार ये रहा आपका, जिसे हम लोग गोपुरम भी कहते हैं। क्या कहते हैं? गोपुरम भी कहते हैं, लेकिन यहाँ पे गोपुरम नहीं कहेंगे क्योंकि जो गोपुरम है दोस्तों वो दक्षिण भारत, अर्थात जो मंदिर द्रविड़ शैली में बनते हैं उसको हम कहते हैं। और इसमें जैसे आप एंट्री करेंगे तो एक नट मंडप आएगा, फिर और आप पीछे जाओगे तो जगमोहन। ध्यान देना कि जगमोहन बहुत इंपॉर्टेंट है। यूपीएससी ने एक बार तीन चार साल पहले प्रीलिम्स में पूछा था कि जगमोहन जो सूर्य मंदिर की विशेषता है ये किससे संबंधित है, और एक देउल ये भी इंपॉर्टेंट है। तो इन सभी के बारे में हम चर्चा कर लेते हैं यहाँ पे कि जो मंदिर की संरचना है उसमें आप देखोगे कलिंग स्थापत्य कला, कलिंग कहाँ का साम्राज्य था? तो उड़ीसा का। यहाँ पे सर्वोत्कृष्ट दिखता है जो है कि यानी कि सर्वाधिक उत्कृष्ट काल था कलिंग स्थापत्य कला का। जैसे प्रवेश द्वार पे आप एंट्री करोगे तो मुख्य द्वार पे गज सिम्हा यानी हाथी पर शेर, देखिए गज सिम्हा यानी हाथी पर शेर की मूर्ति सुसज्जित है, जिसमें हाथी धन का प्रतीक है और शेर अहंकार का। यहाँ पे ये जो अहंकार है दोस्तों वो निगेटिव नहीं है बल्कि पॉजिटिव है। It means कि अपने आत्मसम्मान के साथ, अपने आत्मविश्वास के साथ ही हम अपनी प्रकृति और अपने भविष्य की ओर आगे बढ़ सकते हैं।
तो ये इसमें चित्रांकन किया गया उस समय के राजाओं के द्वारा कि हम हाथियों की तरह जो है कि धन के प्रतीक माने जा रहे हैं, वहीं हमारे पास अपना गुरूर, अपना आत्मसम्मान, अपना स्वाभिमान सब कुछ सुरक्षित है। तो ये हो गया आपका गजसिम्हा। वहीं इसमें एक नाट्य मंडप देखने को मिलता है, ये वाला हिस्सा, जो कि सूर्य मंदिर में नृत्य और रंगमंच के लिए विशाल कक्ष है। यानी यहाँ पे अगर कोई धार्मिक जो कृत्य हो रहा है या कोई धार्मिक रंगमंच तैयार किया जा रहा है, कोई कीर्तन हो रहा है, भजन हो रहा है, तो ये एक विशाल कक्ष है जहाँ पे इस तरीके के जो है कि प्रोग्राम्स होते हैं। वहीं जगमोहन की बात करेंगे तो ये मंदिर का सभा कक्ष है दोस्तों। ये मंदिर का सभा कक्ष है जहाँ बैठकर सभी बुजुर्ग और सभी ब्राह्मण और सभी क्षेत्र के लोग, क्षेत्रवासी बैठकर क्या करते थे, सभा करते थे कि हमारे गांव, हमारे मंदिर, हमारे समाज के लिए क्या बेहतर है। अब यहाँ पे जैसे सती प्रथा हो गया, बाल विवाह हो गया, शिक्षा हो गया, यज्ञ में आहुति देना, पूजा पाठ करना, धार्मिक चर्चा, हर प्रकार की चर्चा यहाँ पर होती थी। तो ये मंदिर का एक सभा कक्ष था। तो इसी तरीके से यूपीएससी ने पूछ लिया था कि कोणार्क के सूर्य मंदिर का जगमोहन किस कार्य के लिए था या किस कार्य से संबंधित है। तो ये चीज क्लियर हो गई इतनी। आगे चलते हैं, यहाँ पे देउल की बात करें तो मैंने आपको बता दिया कि देउल सबसे ऊपर है और ये सबसे मुख्य पवित्र जगह है, क्योंकि देउल एक गर्भगृह होता है जहां पे मुख्य देवता की प्रतिमा स्थापित की जाती है। अब जैसे मान लीजिए आप काशी विश्वनाथ मंदिर घूमते हैं तो काशी शब्द से पता नहीं चल रहा ना वो किस मन, किस देवता के लिए समर्पित है। तो आप देखोगे कि जो उनका गर्भगृह है वहां पे भगवान शिव की मूर्ति को स्थापित किया गया है। मतलब मुख्य देवता कौन हो गए? भगवान शिव हो गए। अब वृंदावन में अगर आप जाओगे तो अधिकतम मंदिरों में मुख्य देवता कौन रहेंगे? श्री कृष्ण भगवान रहेंगे। अगर आप अयोध्या में जाओगे, जो राम मंदिर बन रहा है, तो वहां गर्भगृह में कौन रहेगा? जो राम मंदिर के नाम से, मतलब भगवान श्री राम को समर्पित है। तो इसी तरीके से देउल एक गर्भगृह है जहां पर मुख्य देवता की स्थापना की जाती थी। अब कोणार्क का जो सूर्य मंदिर है दोस्तों, वो सूर्य देवता के लिए है, तो इसलिए वहां पे सूर्य देवता की स्थापना की गई। वहीं इसमें एक भोग मंदिर यानी कि रसोई घर होता था जहां पे देवताओं और श्रद्धालुओं के लिए भोग बनाया जाता था, अर्थात प्रसाद बनाया जाता था, भंडारा टाइप का पवित्र भोजन जिसे हम कह सकते हैं, प्रसाद ही कहना उचित है। तो ये देवताओं और श्रद्धालु जो आते थे घूमने फिरने, वहां पे पूजा पाठ करने, उनके लिए तैयार किया जाता था। तो इतनी चीज आपने देख ली। अच्छा, एक विशेषता और है कि जो कलिंग स्थापत्य शैली है, ये उत्तर भारत की नागर शैली और दक्षिण भारत की द्रविड़ शैली का मिश्रित रूप होता था, जिसको हम लोग एक तरीके से बेसर शैली भी कह सकते हैं, क्योंकि बेसर शैली आपके उत्तर भारत की नागर शैली और दक्षिण भारत की द्रविड़ शैली का मिश्रित रूप होता था। क्लियर है इतनी बात? अब हम देखते हैं इस मंदिर की विशेषता है। इसकी विशेषताएं आप सुन के दोस्तों चौंक जाओगे। क्या है विशेषता? तो पहला कि सूर्य की किरण, यानी इसको इस तरीके से डिजाइन किया गया, स्ट्रक्चर्ड किया गया था इस मंदिर को कि जब भी सूर्योदय होगा तो इस समय सूर्य की जो पहली किरण होगी वो मंदिर के गर्भगृह और इष्ट देव पर पड़े। और इष्ट देव कौन है दोस्तों? सूर्य देवता है। तो सूर्य पे ही और अब यहाँ पर अगर आप रथ की योजना देखोगे तो ये सूर्य देव के रथ के समान है, जिसमें उत्तर और दक्षिण दोनों ओर बारह-बारह पहिए हैं और सात उत्साही घोड़े रथ इन्हें सूर्य दिशा की ओर, मतलब पूरब दिशा की ओर खींच रहे हैं। और पूरब दिशा से तो क्या होता है दोस्तों, हमारे सूर्य का उदय होता है, तो यानी ये सूर्य देवता की ओर नतमस्तक हो रहे हैं, उन्हें प्रणाम कर रहे हैं एक तरीके से। फिर अगर हम बात करें कोणार्क रथ मंदिर के जो पहिए हैं, ठीक है, एक तो ये हो गया। फिर सात घोड़े, जो कि सात घोड़ों को हम गायत्री, उष्णिक, अनुश्रवित, बृहति, पंगति, त्रिष्टुप और जगती नाम दिया गया है। कुछ लोगों ने तो यह भी कहा कि इन सात घोड़ों के नाम भी इंद्रधनुष के सात रंगों पर आधारित हैं। तो ये हो गया। मंदिर की नक्काशी की बात करेंगे तो इसमें एक आपका मिलेगा वॉर हॉर्स, यानी युद्ध अश्व, जो कोणार्क मंदिर के दक्षिणी हिस्से के सामने युद्ध अश्वों की नक्काशीदार दो भव्य मूर्तियां हैं। और युद्ध अश्व प्रतिमा को ओडिशा सरकार ने अपना राजकीय चिन्ह के रूप में भी स्वीकार किया है। वहीं सूर्यदेव की बात करेंगे तो सूर्योदय हो, दोपहर हो, सूर्यास्त हो, इस समय सूर्य का प्रकाश इन मूर्तियों पर अलग-अलग पड़ता है। सूर्योदय के समय अलग रंग के पड़ेंगे, दोपहर के समय अलग और सूर्यास्त के समय अलग। तो ये एक बहुत ही कह सकते हो साइंटिफिक पैटर्न से इसको बनाया गया है, वैज्ञानिक पद्धति से। अब यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट हम डिस्कस करेंगे, जो अभी तक हम Current Affairs में पढ़ रहे हैं, कि इसके पीछे लॉजिक क्या है कि कोणार्क पहिया जो चर्चा में आया, इसमें अगर हम देखें तो कुछ लोगों के अनुसार कहा जाता है कि जो सात घोड़े हैं वो सप्ताह के सात दिन को प्रदर्शित करते हैं, बारह जोड़ी जो पहिए हैं वो बारह महीनों को प्रदर्शित करते हैं, चौबीस पहिए चौबीस घंटे को प्रदर्शित करते हैं और आठ प्रमुख तीलियां जो इसमें देखने को मिली हमें पहिए में, जैसे इस तरीके से पहिया था ना, तो इस तरीके से जो आठ तीलियां आपको देखने को मिलती हैं, तो ये बताते हैं कि आठ पहर जो कि तीन घंटे की एक अवधि होती है हमारी परंपरा में, दिन की तो आठ पहर की बात हो रही है, आठ तिया चौबीस हो गया, ठीक है। और कुछ लोग कहते हैं कि जो बारह जोड़े हैं पहियों के, ये संभवतः बारह राशियों को प्रदर्शित करते हैं। कोई कहता है कि ये जो पहिया है ये बौद्धों के धर्म चक्र प्रवर्तन यानी कि कर्म का पहिया, नियम का पहिया के समान है, क्योंकि महात्मा बुद्ध ने सबसे पहले उपदेश में इन्होंने धर्म चक्र प्रवर्तन नाम से एक उपदेश दिया था सारनाथ में, ऋषिपत्तनम में पांच ब्राह्मण साधुओं को, तो उसमें भी इसी चक्र का जो है कि जिक्र किया गया है। और कुछ लोग इसे लोकतंत्र का प्रतीक भी मानते हैं कि समाज में गतिशीलता और आवश्यकता के अनुसार इसमें लचीलापन होते रहना चाहिए, इसके नियमों में और अधिकारों में परिवर्तन होते रहना चाहिए, लचीलापन जिसे हम कहते हैं। तो सबकी अलग-अलग व्याख्याएं हैं। तो ये आपका टॉपिक था दोस्तों। और अब हम अपने अगले टॉपिक की ओर चल रहे हैं, जो कि यह भी एक महत्वपूर्ण टॉपिक है। क्या है टॉपिक? तो अगर हम इसको डिस्कस करें कि पवित्र होयसल मंदिर समूह, यहाँ पे समूह वर्ड दिया हुआ है। यूनेस्को ने कर्नाटक के पवित्र होयसल मंदिर समूह को भारत का बयालीसवां धरोहर घोषित किया है। हालांकि इकतालीसवें की हम बात अगले टॉपिक की ओर करेंगे, लेकिन अभी हम बयालीसवें को समझते हैं। तो इस समूह में तीन मंदिर शामिल होते हैं, केवल होयसल मंदिर नहीं है बल्कि होयसल मंदिर का पूरा समूह है, जिसमें एक आता है चेन्ना केशव मंदिर जो कि बेलूर में स्थित है, दूसरा आता है होयसलेश्वर मंदिर जो कि हलेबिड में है, तीसरा आता है आपका केशव मंदिर जो कि सोमनाथपुरा में है। तो आपसे यही मिलान करने को दे देगी यूपीएससी कि जो अभी हाल ही में बयालीसवें विश्व धरोहर रूप में शामिल हुए हैं मंदिर, होयसल मंदिर समूह, इनका स्थान मिलान करने को देगा। पुराने पेपर को आप अगर देखेंगे तो प्रश्नों को ऐसे ही पूछता है यूपीएससी, बहुत ईजी करके पूछता है, लेकिन कंफ्यूजन इतना कर देता है कि हम डाउट में आके प्रश्न गलत कर देते हैं। जैसे अगर बात करूं, सीधे पूछ ले कि जो चेन्ना केशव मंदिर है दोस्तों वो कहां पर स्थित है, तो ये हो गया बेलूर में, होयसलेश्वर मंदिर हलेबिड में, केशव मंदिर सोमनाथपुरा में। बात करेंगे निर्माण की तो बारहवीं तेरहवीं सदी के दौरान इसको बनाया गया था और ये कर्नाटक का चौथा विश्व धरोहर है। तो इससे पहले तीन और धरोहर शामिल हैं, जैसे हम्पी हो गया, पत्तक पत्तदकल हो गया और पश्चिमी घाट हो गया। तो ये तीन जो है कि कर्नाटक के पहले से विश्व धरोहर है और चौथी ये हो गई। क्लियर। अब जरा हम होयसलेश्वर मंदिर समूह जो है उसकी अनूठी विशेषता देखेंगे। तो सबसे पहले हम पढ़ेंगे इसमें जो तीन मंदिरों में पहला मंदिर आता है चेन्ना केशव मंदिर, जिसे विजय नारायण मंदिर के नाम से भी जाना जाता है। तो ये इंपॉर्टेंट है कि चेन्ना केशव मंदिर का जो अतिरिक्त नेम है यानी दूसरा नाम, वो है विजय रा-, विजय नारायण मंदिर। और इसका निर्माण 1117 ईस्वी में बेलूर क्षेत्र में यानी हासन जिला, ध्यान रखना कि हो सकता है कि ये हासन नाम भी दे सकता है यूपीएससी, राजा विष्णुधर्मन ने कराया। किसने कराया? राजा विष्णुवर्धन ने कराया था। और इस मंदिर के किनारे या इस मंदिर के तट पे, या यूं कहें कि किस नदी के तट पे है, तो यगची नदी। अब ये नदी आपने कभी नहीं सुनी होगी, मैं कह सकता हूं कि 99.9% स्टूडेंट ने ये नदी कभी नहीं सुनी होगी जो आज मेरी क्लास को सुन रहे हैं। लेकिन अब ये नदी चर्चा में आ गई, यगची नदी कर्नाटक में बहती है। तो हो सकता है यूपी पीसीएस भी या आरओ एआरओ के एग्जाम में ऐसी पूछ देगा यगची नदी और राज्य मिलान करने को दे देगा। वहीं इसके गर्भगृह में भगवान कृष्ण की मूर्ति है, यानी ये जो चेन्ना केशव मंदिर है ये कृष्ण मूर्ति को समर्पित है, लेकिन ये जो भगवान विष्णु को समर्पित ये मंदिर बताया जाता है। गर्भगृह में कृष्ण की मूर्ति है लेकिन भगवान विष्णु को समर्पित है। और चेन्ना केशव के नाम से भी लोकप्रिय है, जिसका अर्थ होता है सुंदर, और केशव विष्णु का अन्य नाम भी होता है, केशव विष्णु का अन्य नाम है। तो इतनी बात क्लियर हो गई। अब हम दूसरे मंदिर की बात करेंगे इसी समूह का, जिसे हम लोग हलेबिडु मंदिर या होयसलेश्वर मंदिर कहते हैं। इसकी संरचना 1121, जबकि उससे पहले वाले की कब थी? 1117 थी। इसकी 1121 ईस्वी में, यह भी हासन जिले में है, क्योंकि हासन जिले में हलेबिडे में है, और यह राजा विष्णुवर्धन के द्वारा बनवाया गया, जिसका निर्माण अभी विष्णुवर्धन ने ऊपर भी किया। और यह द्वार समुद्र झील के तट पे है, जबकि चेन्ना केशव यागची नदी के तट पे है। और इसके जो प्रमुख देवता हैं वो नटराज के रूप में भगवान शिव को समर्पित है, जबकि चेन्ना केशव किसके लिए था? तो भगवान विष्णु के लिए था। और ये संहार के देवता के रूप में विख्यात है, नटराज के देवता। इसकी स्थापित मूर्तियों हमें रामायण, महाभारत, भागवत पुराण के आख्यानों का प्रतिनिधित्व करती हुई दिखती हैं। तीसरा समूह इसमें आता है आपका केशव मंदिर का। तो केशव मंदिर की बात करेंगे तो होयसल राजा नरसिंह तृतीय, अब यहाँ पे संस्थापक बदल गया। अभी तक आपने चेन्ना केशव में देखा विष्णुवर्धन थे, वहीं ऊपर अभी आपने होयसलेश्वर मंदिर देखा, वहां भी आपके विष्णुवर्धन थे 1117 और 1121 में। लेकिन यहाँ पे सोमनाथ ने, एक उच्च अधिकारी सोमनाथ थे राजा नरसिंह तृतीय में के दरबार में, तो इन्होंने बारह सौ अड़सठ ईस्वी में इसका निर्माण किया। देखिए ये वो पॉइंट मैं बता रहा हूँ ना दोस्तों, आप हो सके तो इसको नोट कर लेना अलग से शॉर्ट नोट्स में, क्योंकि इस तरीके के ही प्रश्न आपको यूपीएससी देगी और फिर आप कहोगे सर आपने पढ़ाया तो था लेकिन हमने रिवीजन नहीं किया, जिस वजह से हमारा गलत हो गया। तो प्लीज इसको जो है कि अभी से ध्यान रखिएगा, नहीं तो फिर दिक्कत हो जाएगी। तो यहाँ पर हम देख लेते हैं इसको और आगे कि ये सोमनाथपुरा यानी मैसूर में कराया गया था इसका निर्माण, जबकि एक का हासन में था और एक आपका बेलूर में था। वहीं यह कावेरी नदी के तट पे है। पहला वाला चेन्ना केशव यागची नदी पर, दूसरा एक झील के तट पे था और ये कावेरी नदी के तट पे। इसको त्रिकुट मंदिर भी कहते हैं। भगवान कृष्ण के तीनों रूप यानी जनार्दन, केशव, वेणुगोपाल को ये समर्पित है। तो आप देखोगे कि ये इस तरीके से हो गया। अब यहाँ पे होयसल मंदिर की स्थापत्य शैली को अगर हम देखें, इस पूरे के पूरे समूह को, तो देखिए ये कर्नाटक में स्थित है। तो होयसल मंदिर समूह जो मंदिर निर्माण की मिश्रित या वेसर शैली में निर्मित है। हालाँकि अगर आप देखोगे जो दक्षिण भारत के मंदिर हैं वो प्रमुख रूप से तो द्रविड़ शैली में है, तो ये आसान है बताना, लेकिन यहाँ पे दक्षिण भारत का ये प्रमुख मंदिर होते हुए भी ये द्रविड़ और नागर का जो मिश्रित रूप होता है दोस्तों, जिसे हम कहते हैं बेसर शैली, तो ये बेसर शैली में निर्मित है। तो ये पूछा जा सकता है क्योंकि आपके दिमाग में आएगा कि सर हमने तो कर्नाटक पढ़ा था और कर्नाटक दक्षिण भारत का हिस्सा है जिसमें द्रविड़ शैली प्रमुख होती है, लेकिन यहाँ पे बेसर शैली का प्रयोग किया गया है और द्रविड़ और नागर शैली का जो मिश्रित रूप है, स्थानीय रूप में इस शैली को भूमिजा शैली भी कहते हैं। क्या कहते हैं? भूमिजा शैली, जिसका अर्थ होता है उत्तर भारतीय शिखर का एक प्रकार। क्लियर है बात? अब यहाँ पे मंदिर स्थापत्य की कुछ मुख्य विशेषताएं भी पढ़ लेते हैं। जैसे आप देखोगे कि इसमें शैली जो है वो ऊंचे चबूतरे अधिष्ठान पे तारकी योजना का प्रयोग किया गया है। तारकी योजना किसे कहते हैं? तो यहां समझिएगा, ये जैसे आपको दिख रहा है ना, ये, ये पॉइंट दिख रहा है जो कट पॉइंट, ये इसी को हम तारकी योजना कहते हैं। ये वाला, ये देखिए, ये ऐसे है ना, ऐसे करके ऐसे करके, और इस तरीके से ये ऐसे तारकी पैटर्न में बना होता है। आप यहाँ पे भी देख सकते हैं, जैसे आप देखेंगे ये ऐसे आएगा, फिर ये अंदर जाएगा, फिर ऐसे बाहर आएगा, फिर अंदर, फिर बाहर। तो ये तारकी पैटर्न इसी को कहा जाता है। किसे कहते हैं तारकी पैटर्न? समझ में आ गया। वहीं इस मंदिर का निर्माण सेलखड़ी के द्वारा किया गया। किसके द्वारा? सेलखड़ी। और सेलखड़ी एक मुलायम और नर्म होता है। गर्भगृह की बात करें तो केंद्रीय भाग अर्थात पीठ यानी आसन पर मुख्य देवता को स्थापित किया जाता है। मंडप की बात करेंगे तो यहाँ पर लोग खड़े होकर प्रार्थना करते हैं, यानी एकत्र होते हैं प्रार्थना करने के लिए मंडप में।
गोपुरम की बात करें तो ये दक्षिण भारत के मंदिरों की, जो द्रविड़ शैली के मंदिर होते हैं, उनकी प्रमुख विशेषता होती है कि गोपुरम का मतलब होता है मंदिर का प्रवेश द्वार। और ये बहुत बड़े बड़े जो है कि जैसे आप ये देखो, ये मंदिर दिख रहा है, ये इसका गोपुरम हो गया। और बताया जाता है कि जो गोपुरम है वो इतना ऊंचा और इतना विशाल होता था जो साम्राज्य की पराकाष्ठा को प्रदर्शित करता था ये साम्राज्य कितना धनवान है और कितना पराकाष्ठा पे है, कितना चरम स्थिति पर है। तो ये गोपुरम होते हैं मंदिर के प्रवेश द्वार। तो इतनी जानकारी आपने कलेक्ट कर ली यहाँ से। और ये तीनों टॉपिक मैं बता दूं, यहाँ से एक प्रश्न जरूर आएगा, इसलिए मेरी ये सलाह रहेगी कि इन तीनों टॉपिक का आप एक शॉर्ट नोट्स बना लेते हैं तो एक क्वेश्चन आपका पक्का है, 99% जो है कि एक क्वेश्चन आपका पक्का हो जाएगा यहाँ से। अब होयसल राजवंश की बात कर लेते हैं, जिसमें आप देखेंगे कि कर्नाटक के मलनाड क्षेत्र के मूल निवासी माना जाता था और कुछ अभिलेख में इन्हें उत्तर भारत के यादव वंश के साथ भी जोड़ा जाता है। और इसके संस्थापक रूप में आप देखोगे राजा नृप काम द्वितीय इसके संस्थापक थे और ये 10वीं से 14वीं शताब्दी तक जो है कि इनका शासन चला था। इनकी राजधानी बेलूर थी, जहाँ पे चेन्ना केशव मंदिर अभी हमने पढ़ा। और इसके बाद बाद में इसे द्वार समुद्र, जो कि सामान्यतः प्रश्न में पूछा जाता है कि होयसल, होयसल राजवंश की राजधानी क्या थी, द्वार समुद्र थी, जिसको आधुनिक रूप में हलेबिड भी कहते हैं। और इसका जो साम्राज्य विस्तार था वर्तमान के कर्नाटक और तमिलनाडु का एक बहुत बड़ा हिस्सा इसमें शामिल होता था। फिर प्रशासन की बात करेंगे तो प्रशासन में आप देखोगे कि होयसलेश्वर जो था, यानी होयसल साम्राज्य क्रमशः नाडुओं, कंपन, विषय और देश में विभक्त था। यानी देश यहाँ पर सबसे बड़ी इकाई थी, जबकि नाडु यहाँ पर सबसे छोटी इकाई थी। और पतन की बात करेंगे तो इसका अंतिम शासक था वीर बल्लाल तृतीय, जो कि 1343 ईस्वी में मदुरै के युद्ध में मारा गया। और तब हरिहर प्रथम, ये वही हरिहर प्रथम है दोस्तों जिन्होंने विजयनगर साम्राज्य की स्थापना की थी। किसकी? विजयनगर साम्राज्य की स्थापना की थी 1336 में। तो ये वही हरिहर प्रथम और बुक्का लोग हैं जिन्होंने होयसल साम्राज्य के संप्रभु राज क्षेत्रों को तुंगभद्रा नदी क्षेत्र में अपने प्रशासन के अधीन क्षेत्र में विलय कर लिया। तो ये भी एक आपका एमसीक्यूज बन सकता है यूपीएससी का कि अल्टीमेटली होयसल साम्राज्य को किसने अपने प्रशासन में शामिल किया, तो विजयनगर साम्राज्य ने शामिल किया, जिसमें हरिहर प्रथम की भूमिका महत्वपूर्ण थी। तो ये तो थे आज के हमारे तीन इंपॉर्टेंट टॉपिक। और नेक्स्ट टॉपिक आपका शांति निकेतन है, जहां हम इसको कवर करेंगे कि शांति निकेतन को भारत का इकतालीसवां यूनेस्को विश्व धरोहर जो है कि घोषित किया गया, जबकि अभी हम लोग क्या पढ़ के आए हैं, बयालीसवां, जो कि होयसलेश्वर मंदिर समूह है, जिसमें तीन मंदिर आते हैं। चेन्नाकेश, चेन्नाकेशव मंदिर आता है, दूसरे का नाम आपको कमेंट सेक्शन में बताना है और तीसरे का भी नाम आपको कमेंट सेक्शन में बताना है। अब देखिए मैं अभी बता दे रहा हूँ, लेकिन अभी आपने लेक्चर सुना है, पीछे मत करना, ईमानदारी से अभी आप बताइए। आपने अगर ढंग से सुना होगा तो आप तीनों न-, नाम बता देंगे। हालांकि मैं हिंट देता हूँ, एक यागची नदी पर था, एक कावेरी नदी के तट पर था और एक झील के तट पर था। तो अब आपको तीनों बताने, वो बयालीसवें नंबर पे था और ये इकतालीसवें नंबर पे यूनेस्को की विश्व धरोहर बना है, जिसके चयन के लिए निम्नलिखित मानदंड का प्रयोग किया गया, जैसे स्थापत्य इसकी, प्रौद्योगिकी, स्मारकी कला, नगर नियोजन, भूदृश्य, इन सभी के डिजाइन पर विकास करते हुए मानवीय मूल्यों का एक महत्वपूर्ण विनिमय प्रदर्शित किया जाता है।
बात करेंगे तो यह घटनाओं और जीवंत परंपराओं, विचारों, विश्वासों तथा उत्कृष्ट सार्वभौमिक महत्व की कलात्मक साहित्यिक कृतियों के साथ प्रत्यक्ष या मूर्त रूप से जुड़ा हुआ है। अब यहाँ देखते हैं कि यह पश्चिम बंगाल का तीसरा यूनेस्को विश्व धरोहर है। अभी हम जो पढ़ रहे थे कर्नाटक के चार थे, चौथे नंबर था। उससे पहले आपने पढ़ा था पश्चिमी घाट पढ़ा था, हम्पी पढ़ा था और पत्तदकल पढ़ा था। ये पढ़ा था ना तीनों कर्नाटक के। इस समय हम पश्चिम बंगाल का तीसरा पढ़ रहे हैं। तो पश्चिम बंगाल के जो दो और थे वो कौन थे? सुंदरवन राष्ट्रीय उद्यान और दार्जिलिंग माउंटेन रेलवे, और तीसरा आपका हो गया शांति निकेतन। जरा शांति निकेतन के बारे में बात करते हैं तो इसकी अवस्थिति अगर हम बात करें तो ये वीरभूमि जिले में है। कहाँ पे दोस्तों? तो वीरभूमि जिले में है। मुख्य रूप से ऐतिहासिक इमारत है, भूदृश्यों, उद्यानों, मंडपों, कलाकृतियों, सतत शैक्षिक और सांस्कृतिक परंपराओं का एक समूह है और यहाँ से अंतर्राष्ट्रीयता के विचार का भी प्रदर्शन किया जाता है। अगर हम इसमें बात करें तो भारत की प्राचीन मध्यकालीन लोक परंपराओं के साथ साथ जापानी, चीनी, फारसी, बाली, बर्मी, डेको कला, पश्चिमी यूरोप और संयुक्त राज्य अमेरिका की पद्धतियों को भी अपनाया गया है। तो यूपीएससी यहाँ से एक स्टेटमेंट रखेगी कि शांति निकेतन के द्वारा भारत की संस्कृति के साथ साथ अन्य विदेशी देशों की भी संस्कृति का समाहित किया गया है या समावेश किया गया, तो आपका उत्तर होगा बिल्कुल। अन्य देशों में आप चीन, जापान, फारसी, बाली, बर्मा सबको देख सकते हैं। तो आप कह सकते हो कि कला की संपूर्ण कृति का एक भारतीय उदाहरण प्रस्तुत कर भारतीय उदाहरण प्रस्तुत करती है। फिर आगे हम देखते हैं कि इसके द्वारा मानवतावाद, समावेशिता, पर्यावरणवाद, अखिल एशियाई आधुनिकतावाद आदि विचारों का प्रदर्शन किया जाता है। इसकी जब प्रारंभिक दिन में जो स्थापना की बात करें तो रविन्द्रनाथ टैगोर जी के जो पिता थे महर्षि देवेंद्रनाथ टैगोर, इनको बंजर भूमि पर शांति के साथ सुकून की प्राप्ति हुई थी। पहले ये एक विस्तृत वन क्षेत्र हुआ करता था, लेकिन मृदा अपरदन के कारण ये बंजर भूमि में बदल गया और इस घटना को भी स्थानीय भाषा में खोई कहा जाता है। तो स्थानीय भाषा में बंजर भूमि में बदल जाना खोई कहलाता है। हालांकि अठारह में जमीन खरीदी उन्होंने और अतिथि गृह का निर्माण करा दिया और इस पूरे क्षेत्र को बाद में शांति निकेतन के रूप में नामित कर दिया। और इसके दो तरफ अजय और कोपाई नदियां हैं, यानी ये अजय और कोपाई नदियों से घिरा हुआ है। तो एक और प्रश्न मैं आपके लिए यहाँ पे बनाता हूँ कि अजय कोपाई जो नदियां हैं ये किस राज्य में हैं, तो ऐसे पूछेगा वो लोकेशन बेस्ड, वेस्ट बंगाल। फिर आपसे पूछेगा यागची नदी किस राज्य में है, तो आप बताओगे सर कर्नाटक में, अभी हमने पढ़ा। तो इस तरीके से आपको चीजें पता होनी चाहिए। यूपीएससी और कहीं से प्रश्न नहीं बनाता, ऐसे ही प्रश्न बनाता है छोटे-छोटे बातों से, लेकिन आप उसको अगर ध्यान से सुनेंगे, ध्यान से नोट डाउन करेंगे तो शायद वो आप प्रश्न कर ले जाएंगे। फिर यहाँ आप देखोगे कि प्रमुख स्थापत्य और सांस्कृतिक विशेषताओं में तो इसमें समग्र रूप से कांच का मंदिर बनाया गया, जो कि पहली संरचना थी इस शांति निकेतन में। हालांकि वो किसी धर्म ओरिएंटेड नहीं थी, वो किसी मंदिर, ये जो था वो किसी संप्रदाय विशेष के लिए नहीं था, ये सबके लिए था। और इसमें तीन मुख्य संरचना जैसे आश्रम, उत्तरायण और कला भवन, संगीत भवन। यानी उत्तरायण का मतलब था एक आवासीय भवन और ये सारे भवन इसमें बनाए गए थे।
अब भवन निर्माण सामग्री के तौर पे मिट्टी और घास फूस जैसी पारंपरिक सामग्री का प्रयोग किया गया था और बाद में मजबूत सीमेंट कंक्रीट दोनों प्रकार की सामग्रियों का इस्तेमाल किया गया ताकि ये लंबे समय तक टिक सके। और इसका जो खुला भाग है, जो ओपन क्षेत्र है, उसमें मेले और मौसमी त्योहारों के जरिए सांस्कृतिक आदान प्रदान, भारतीय कला और सांस्कृतिक कार्यक्रमों का संरक्षण किया जाता है, स्थानीय मेलों का आयोजन किया जाता है वहाँ पर। और इसकी जो सजावट होती है वो दीवारें पर प्रमुख भारतीय कलाकारों द्वारा निर्मित जैसे भित्ति चित्र हो गए, फ्रेस्को विधि से बने चित्र, मूर्तियों से सज्जित, और जैसे कि भरहुत, महाबलीपुरम, मोहनजोदड़ो, मिस्र, असीरियन रूपांकनों से ये अलंकृत किया गया है। यानी भारत के साथ साथ विभिन्न देशों की जो सभ्यता है, जो चित्र है, उनके भी यहाँ पे अलंकृत रूप देखने को मिलते हैं। तो ये तो था आपका शांति निकेतन के बारे में जानकारी, लेकिन यहीं पे हम गुरुदेव रविन्द्रनाथ टैगोर जी के बारे में थोड़ी सी कुछ जानकारी को कलेक्ट कर लें कि ताकि आपके प्रश्न अगर ऐसे घूम के आ जाए तो आपको पता रहे कि इनका जन्म स्थान कोलकाता में हुआ। हालांकि 1861 में पैदा हुए, 1941 में मृत्यु हो गई इनकी। और साहित्य में इन्हें नोबेल पुरस्कार मिला 1913 में गीतांजलि की रचना के लिए। और इनकी अन्य रचना है काबुलीवाला और गोरा, ये प्रमुख है। फिर महात्मा गांधी और रविन्द्रनाथ टैगोर के बीच की अगर हम बात करें तो महात्मा गांधी पश्चिमी शिक्षा के प्रबल आलोचक थे, जबकि रविन्द्रनाथ टैगोर आधुनिक पश्चिमी सभ्यता के तत्वों को भारतीय परंपरा में सर्वश्रेष्ठ तत्वों के साथ एक, एकीकृत करने के समर्थक थे। और यही सेम विचार आपको राजा राम मोहन राय जी का भी देखने को मिलेगा, क्योंकि वो भी हमारी जो पाश्चात्य संस्कृति है और हमारी भारतीय संस्कृति के मध्य युगदूत कहलाते हैं, युग पुरुष कहलाते हैं। जबकि राष्ट्रवाद की बात करेंगे तो गांधी जी ने राष्ट्रवाद का अर्थ स्वशासन लिया था, जबकि रविन्द्रनाथ टैगोर ने क्या कहा था कि राष्ट्रवाद व्यक्तिगत स्वार्थ है जिसे उच्च स्तर तक उठाया गया। तो इन्होंने कहा कि व्यक्तिगत राष्ट्र स्वार्थ है एक तरीके से। स्वदेशी आंदोलन में तो इन्होंने विदेशी वस्त्रों को जलाने, चरखे के इस्तेमाल तक का विरोध किया था इन्होंने। फिर यहाँ पे एक और अन्य फैक्ट आपको बता दें कि बांग्लार माटी, बांग्लार माटी क्या है? तो पश्चिम बंगाल ने रविन्द्रनाथ टैगोर के बांग्लार माटी बांग्लार जल, यानी कि बंगाल की मट्टी और बंगाल के जल, इसको अपना राज्य गान बनाया, राष्ट्रगान नहीं राज्य गान बनाया। और बंगाल की विधानसभा ने पोइला बैसाख, जो कि पहला बैसाख होता है, इसको राज्य दिवस के रूप में प्रस्तावित किया, जो कि बंगाली कैलेंडर का पहला दिन यानी 15 अप्रैल को पड़ता है। साथ ही साथ टैगोर ने जो आमार सोनार बांग्ला लिखा था, ये बांग्लादेश का राष्ट्रीय गान बना। वंदे मातरम जो कि भारत का राष्ट्रीय गीत बना, इसकी भी रचना इन्होंने की और गीतांजलि के लिए 1913 में नोबेल पुरस्कार से इन्हें सम्मानित किया गया। और ये पहले भारतीय थे जिन्हें नोबेल पुरस्कार मिला, ये पहले भारतीय हैं, ये ध्यान रखना है, ठीक है। तो ये तो थे दोस्तों आज के बहुत इंटरेस्टिंग आर्ट एंड कल्चर के टॉपिक। और अब लगभग हर मैं, मैं लगभग हर मंथ में, चाहे फिर वो आपका जुलाई की हो, अगस्त की हो, सभी में अब हमने पूरे के पूरे टॉपिक को कवर करने की कोशिश की है। किसी भी टॉपिक को स्किप नहीं किया जाएगा ताकि प्रीलिम्स के कोई भी क्वेश्चन आपसे न चूक पाए। तो वीडियो अच्छी लगी हो तो दोस्तों कर देना एक लाइक, चैनल पर पहली बार आए तो प्लीज सब्सक्राइब कर लेना। इसकी पीडीएफ के लिए आप लोग टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.